मुझसे कई बार ये request की जाती है कि मैं एक वीडियो बनाऊं जिसमें मैं ये बताऊं कि smoking ये cigarette पीना कैसे छोड़ें ये cigarette की आदत को कैसे छोड़ें इस सवाल का सीधा सा जवाब मेरे पास इतना ही है कि आप चुटकी में cigarette पीना छोड़ सकते हैं और ऐसा इसले कह सकता हूँ क्योंकि मैंने ये काम किया है आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप smoking कैसे छोड़ सकते हैं और अगर आप smoking नहीं करते तो भी प्लीज आप इस वीडियो को पूरा एंड तक जिरूर देखिएगा क्योंकि मुझे ये किन है कि ये वीडियो आपकी लाइफ को बदल सकता है अब हम इस बारे में और बात करें उसके पहले बस इतनी रिक्वेस्ट है कि प्लीज आप मेरे चैनल को सब्क्राइब करके बेल का आइकन दबा दीजिए ताकि आप मेरे कोई वीडियो मिखना करें चलिए आप आपको वो किस्चा बताता हूँ जिसमें मैंने सिग्रेट छोड़ी थी ये शायद 14 साल पुरानी बात है जब मैं 21 साल का था और तब मैं स्मोक किया करता था तब मैं दिन में एक पैकेट सिग्रेट आराम से पी जाता था और उस वक्त मेरा एक बहुती सीधा चरूल था कि सिग्रेट पीने के लिए भिकारी नहीं बनूँगा किसी से माचिस नहीं मांगूँगा मतलब कि जेब में लाइटर होना जिरूरी होता था बस इस बारे में घर में किसी को पता नहीं होता था और लाइटर मोटली मेरे बैक पैक में होता था जिसमें कोई हाथ नहीं लगाता था लेकिन एक दिन गलती से वो लाइटर मेरी जेब में रह गया और मा को जेब से पैसे निकालने की आदत थी तो उन्होंने पैंट की जेब में हाट डाला और जेब से लाइटर निकला फिर उसके बाद उन्होंने मुझसे सवाल किया कि इसका क्या करता है मैं जूट नहीं बोलता था तो मैंने कहा सिगरेट पीता हूं और क्या उसके बाद पतानी कहां से एक थपड़ाया और कान के नीचे जोर से ताली बजी और फिर मानने सवाल किया जूट कब से बोलने लगा उसके बाद मानने सवाल किया जूट कब से बोलने लगा और वो मौका था जब मैंने तैय कर लिया कि आप सिग्रेट नहीं पिऊंगा और उत दिन से मैंने कभी भी स्मोक नहीं किया अब उस मोमेंट में जो हुआ था उसको मैं आपको हिस्सों में बताता हूँ और मुझे यकीन है कि उसके बाद आपके लिए स्मोकिंग छोड़ना बहुत आसान हो जाएगा सबसे पहली बात मेरी मा ने कहा कि जूट कब से बोलने लगा उन्हें इस बात पर भरोसा हुए नहीं रहा था कि मैं स्मोकिंग भी कर सकता हूँ उनकी मुझे मुझे उम्मीद थी कि मैं कोई गलत काम कर ही नहीं सकता और वो उमीद वो भरोसा मेरे लिए बहुत बड़ा कारण था स्मोकिंग को तुरंत ना करने का और उसके बाद मैंने उसी वक्त उसी पल में ये फैसला कर लिया था कि अब ये स्मोक बिलकुल नहीं करूंगा सिगरेट को टच भी नहीं करूंगा और तब से लेकर आज तक मैंने सिगरेट को अपने हाथों में लिया भी नहीं है चुआ भी नहीं है अब यहाँ पर आप कैसे रिलेट कर सकते हैं तो सबसे पहले अगर आप स्मोकिंग छोड़ना चाहते हैं तो खुद को एक कारण दीजिए और यह कारण इतना स्ट्रॉंग होना चाहिए जो आपको मोटिवेट करे तुरंट एक्शन लेने के लिए यह कारण आपकी पतनी हो सकती है आपकी बेटी हो सकती है आपका बेटा हो सकता है आपकी मा हो सकती है आपके पिता हो सकते है या कोई और हो सकता है बस ये ध्यान रखी कि आपको खुद को एक बहुत ही strong कारण देना है बिना इस कारण कि आप smoking को छोड़ने में सफल नहीं हो सकते तो खुद को एक कारण जरूर दीजिए दूसरी बात ये है कि आपको cigarette को तुरंट छोड़ना होगा कल नहीं, परसों नहीं, धीरे-धीरे नहीं, रुक कर नहीं उसी मौके पर छोड़ना होगा जब आपने ये तै कर लिया कि छोड़ना है और उसको बिल्कुल भी टालना नहीं है और यहां मैं आपको बता दूँ कि smoking छोड़ने पर आपको कोई बड़े side effect नहीं मिलेंगे ज़्यादा से ज़्यादा सिर्फ आपको ये लगता है कि उंगलियों में और होटो उपर कुछ tingling हो रही है कभी-कभी सीने में हलका सा भारीपन लग सकता है लेकिन इससे ज़्यादा कुछ नहीं होता नहीं आपको चक्कर आएंगे नहीं उल्टी होगी नहीं कोई और तकलिफ होगी तो खुद को कोई बहाने मत दीजिए कि smoking धीरे-धीरे छोड़ना है नहीं तो इसके कोई नुकसान होंगे और दुशरी बात दे आप इसको अभी छोड़ दीजिए और पूरी तरह से छोड़ दीजिए अब इसके बाद बारी आती है कि तलब लगेगी तो क्या करें तो असल में आपको smoking की नहीं उस आराम की उस relaxing feeling की तलब लगती है जो आप cigarette पीते हुए महसूस करते हैं आप cigarette पीते हुए एक लंबी सांस लेते हैं ऐसी सांस जो नीचे तक जाती है ये लंबी सांस आपके दिमाग को relax महसूस करवाती है साथी आप smoke करते हुए अपने आसपास के माहौल को आराम से देखते हैं आप किसी एक बात पर focus नहीं करते और ये बात भी आपको smoke करने के लिए excite करती है आप खुदी देखिएगा कि जब आप डरे रहते हैं चिंता में होते हैं, stress में होते हैं तो आप कभी भी गहरी सांसे नहीं लेते आप तेज सांसे लेते हैं आप चीजों को focus करके देखते हैं और ये हाला तब तक बने रहते हैं जब तक आपकी condition change नहीं होती तो जब आपको smoking छोनने के बाद cigarette पीने की तलब हो तो वैसा ही पोज बनाईए जैसे smoke करते हुए बनाते हैं वैसे ही लंबी सांसे लीजिए जैसे आप smoke करते हुए लेते हैं और बिल्कुल वैसे ही relax होकर आसपास के माहौल को देखने की कोशिश करिये और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि आपकी तलब कम हो जाएगी और इसके बाद जो बाकी बचा काम है वो आपकी willpower कर लेगी मैं आपको यकीन दिलाता हूँ दोस्तों कि अगर आपने ये तीन बाते समझ ली तो आपकी smoking पूरी तरह से छोड़ जाएगी और अगर आप smoke नहीं करते हैं लेकिन फिर भी मेरे कहने पर यहां तक रुके हुए हैं तो पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया मुझ पर भरोसा करने के लिए अब बात करते हैं कि आप इससे क्या सीख सकते हैं तो आपको भी वही करना है जो मैंने smokeers के लिए कहा है बस ये काम life के बाकी मौकों के लिए करना है मतलब अगर आपको कुछ करना है तो खुद को कारन दीजिए उस काम को करने के लिए फिर उस काम को तुरंट करने का action लीजिए और जब stress लगे तो लंबी गहरी सांसे लीजिए ताकि आपको ज़्यादा occasion मिले और आपकी body relax हो करके उस काम को करने के लिए फिर से energy खटी कर सके यगिन जानिये दोफ्तों अगर आपने ये तीन बाते समझ ली तो आपके लिए smoking छोड़ना तो बहुत आसान होई ही जाएगा और आप अपनी life को भी बहतर बना सकते हैं अब अगर आप smoker हैं तो मुझे बताईए कि आप smoking छोड़ने वाले हैं या नहीं वीडियो अच्छा लगा है तो इसे like जरूर करिए और कम से कम उन दोफ्तों के साथ में जरूर share करिए जो smoking करते हैं ताकि शायद उख़ुद को बदल सके हैं तो आप वीडियो को share करिए, like करिए मैं आपकी मिलूँगा अगले वीडियो में Thank you very much